फैशन के इस दौर में बाजार तरह तरह के स्टाइलिस जूलरी से भरा हुआ है। बैल आइकन का बटन जरूर दबाएं। आज हम इस वीडियो में आपको इस बिजनस के बारे में पूरी जानतारी देंगे। अगर आपके पास कोई दुकान है तो आप उसमें अपने काम को शुरू कर सकते हैं या आप इस बिजनस को अपने घर से भी शुरू कर सकते हैं। बात में जब आपका बिजनस अच्छा चलने लगे तो फिर आप मार्केट में दुकान ले सकते हैं। किन-किन जरूरी लाइसेंस के आवशकता होगी। इस बिजनस को शुरू करने के लिए रिजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत होती है। आप अपना बिजनस उद्द्योग आधार के अंडर रिजिस्ट्र करा सकते हैं। अगर आप बिजनस बड़े स्तार पर करना चाहते हैं, आपको अपना firm, proper राइटर्शिप या फिर पार्टनर्शिप के अंडर रिजिस्ट्र कराने की जरूरत होती है। मार्केटिंग कैसे करें? हर बिजनस को चलाने के लिए उसकी मार्केटिंग करना ज़रूरी है खास तोर पर अगर बिजनस नया है तो उससे समय उसकी मार्केटिंग बहुत ज़रूरी होती है handmade jewelry business की marketing आप offline के साथ online platform पर भी कर सकते हैं और अगर आप अपने काम के लिए एक website design करके उसे online कर देते हैं तो आपका business बहुत देजी के साथ आगे बढ़ेगा और दूर दूर तक आपका product पहुँचने लगेगा इन्वेस्टमेंट कितना करना होगा? इस business की सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसको बहुत कम पैसों में अपनी creativity के साथ आसानी से शुरू कर सकते हैं अगर आप handmade jewelry का business करना चाहते हैं तो इसके लिए लगबग 5,000 रुपए से लेकर 10,000 रुपए तक का investment आपको करना होगा ये business पूरी तरह से आपकी creativity और मेनत पर निर्भर करता है आप चाहें तो इसे और बड़े स्तर पर ज़ादा investment के साथ भी शुरू कर सकते हैं Profit कितना होगा? handmade jewelry business को शुरू करने में आपको हर महीने लगबग 30-40,000 रुपए का मुनाफ़ा हो सकता है इस business को करने में कोई रिस्क नहीं है क्योंकि handmade jewelry की demand हर समय बाजार में बनी रहती है आने वाले समय में ये और भी जादा हो सकती है तो देर किस बात की? आज ही शुरू करें अपना खुद का handmade jewelry business ये था handmade jewelry बनाने का business जिससे आप घरवेठी अच्छी कमाई कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो subscribe कीजिए हमारा चैनल, वीडियो को like कीजिए और share कीजिए ऐसे और business ideas के लिए comment section पर जरूर जाएं